कैसे हो दोस्तों आप सभी? मेरा नाम है शुभम और आपका स्वागत है मेरे YouTube channel Gujarat law academy पे। और हम आज बात करने जा रहे हैं Right of arrest person के बारे में, गिरफ्तार व्यक्तियों के अधिकारों के बारे में। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे और आपको नई नई जानकारियाँ भी प्राप्त होती रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि क्या अधिकार है। यहाँ पे आठ अधिकार मैंने लिखे हुए हैं, आप इनको नोट डाउन भी कर सकते हो। इसमें पहले अधिकार के बारे में बात करें, अरे right of arrest person to meet an advocate of his choice during interrogation. ये बात करते हैं हम कि जो गिरफ्तार व्यक्ति है वो अपने एडवोकेट से, अपने पसंद के जो अधिवक्ता है, जो वकील है उसका, उससे वो मिल सकता है। जब उसकी पूछताछ हो रही हो, जब इन्वेस्टिगेशन चल रही हो, उस टाइम पे वो अपना जो उसका लीगल एडवोकेट है, जो भी उसकी पसंद का है, वो उस अधिवक्ता से मिल सकता है, उसको कोई रोक नहीं सकता है। पुलिस वालों को मिलने देना पड़ेगा। कभी-कभी आपने देखा होगा कि पुलिस वाले गिरफ्तार व्यक्ति से किसी को मिलने नहीं देते, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता दोस्तों। ये आपका अधिकार है, आप, आपका अपने वकील से मिलने का अधिकार है अगर आप कस्टडी में है तो। उसके बाद आता है नंबर दो, person arrest to be inform of ground of arrest, ground of arrest and right to bail. Section 50 में ये दिया गया है। ये क्या कहता है कि जो गिरफ्तार व्यक्ति है, जो arrest person है, उसको ये अधिकार है, ये उसका राइट है कि उसको किस केस में, कि किस आरोप में उसको गिरफ्तार किया गया है, वो उसको जानने का पूरा अधिकार है। और वो पुलिस वालों को उसको बताना चाहिए कि भाई ये तुमने ऑफेंस किया है, इसलिए हम तुमको अरेस्ट कर रहे हैं, गिरफ्तार कर रहे हैं। और गिरफ्तार करने के बाद अगर वो बेलेबल ऑफेंस है, बेलेबल ऑफेंस जो होता है वो उसमें अधिकार होता है जो भी arrest person है बेल पे छूटने का, तो वो राइट बन जाता है बेल पे रिलीज होने का, ज, जो ज, जमानत होती है उस पे छूटने का वो अधिकार बन जाता है। तो उसमें अगर वो बेलेबल ऑफेंस है, जैसे 323 का है, तो उसमें क्या है कि पुलिस वालों को बताना चाहिए आरोपी को कि भाई ये बेलेबल ऑफेंस है और इसमें तुम पुलिस स्टेशन से बॉन्ड भर के जो भी जमानत देंगे छूट सकते हो। तो ये अधिकार है जो आरोपी होता है, जो व्यक्ति गिरफ्तार हुआ, ये उसके अधिकार है, ये पुलिस वालों को उसको कंपलसरी बताना ही पड़ेगा। उसके बाद आता है number three, obligations of person making arrest to inform about the arrest. जो व्यक्ति गिरफ्तार किया गया है दोस्तों, जो व्यक्ति गिरफ्तार हुआ है, ये उसके संबंध में है कि वो उसकी गिरफ्तारी का उसके घर वालों को या उसके रिश्तेदारों को किसी को भी ये इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि भाई हमने इस व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। और ये जो गिरफ्तार व्यक्ति है, जो arrest person है, ये उसका अधिकार है कि भाई आपने उसको arrest किया है तो उसके जो रिश्तेदार है, उसके जो दोस्त है या किसी को भी जो जो वहाँ का रेप्यूटेड कोई इंसान है उसको तो आपको बताना पड़ेगा ना कि भाई इस व्यक्ति को गिरफ्तार किया है, वरना उसके घर वालों को तो यही रहेगा ना कि हमारा तो ये आदमी था, ये कहीं लुप्त हो गया, कहीं गायब हो गया, क्या हुआ कुछ पता नहीं है। तो इसलिए ये उसका अधिकार है और इसमें वो अधिकार इसको दबा नहीं सकते हैं पुलिस वाले, ये अधिकार उसको देना ही पड़ेगा और इन्फॉर्म भी करना ही पड़ेगा। जिसको गिरफ्तार व्यक्ति बोलेगा कि मेरे इस व्यक्ति को, मेरे इस घर वाले को आप ये इसकी इन्फॉर्मेशन दीजिए, तो उस हिसाब से उस व्यक्ति को पुलिस वाले कैसे भी कांटेक्ट करके वो उनको इन्फॉर्म करेंगे कि भाई ये हमने इस इस इंसान को आपके हमने arrest किया है और इस टाइम पे इस दिन arrest किया है। उसके बाद आता है नंबर चार, पॉइंट चार क्या कहता है कि procedure when police officer depute subordinate to arrest without warrant. ये क्या कहता है कि जब उच्च पुलिस अधिकारी किसी से अपने से निचले दर्जे को, उसके अंडर में आने वाले किसी भी पुलिस अधिकारी को या किसी भी पुलिस कर्मचारी को ये पावर देता है राइटिंग में कि भाई तुम जाओ और इस आदमी को तुम्हें गिरफ्तार करके लाना है, वो अपनी जगह किसी दूसरे आदमी को भेजता है, तो उसको राइटिंग में वो लिख के देता है कि भाई इस व्यक्ति को सो एंड सो को तुम्हें arrest करने की मैं सत्ता दे रहा हूँ या मतलब जो भी है। उसके बाद वो arrest करने जब उस व्यक्ति को जाएंगे तो उस व्यक्ति का अधिकार है कि वो उनसे ये पूछ सकता है कि क्या तुम्हें मुझे गिरफ्तार करने का अधिकार है, या तुम जो मुझे गिरफ्तार कर रहे हो उसके लिए जो तुम अधिकार पत्र लाए हो मुझे दिखाओ। तो वो उस आदमी को बताना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, या फिर उनको पढ़ा के सुना सकते हैं। तो ये भी जानने का गिरफ्तार व्यक्ति का अधिकार है। उसके बाद आता है पॉइंट नंबर पाँच, person arrest not to be detain more than 24 hours. ये आपको जानना बहुत जरूरी है कि कोई भी गिरफ्तार व्यक्ति को पुलिस अधिकारी या पुलिस का कोई भी कोई भी पुलिस स्टेशन में 24 घंटे से ज़्यादा कोई भी गिरफ्तार करके नहीं रख सकता है, arrest करके नहीं रख सकता है। ऐसे व्यक्ति को जिसको गिरफ्तार किया गया है 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने, जो न्यायिक मजिस्ट्रेट है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट है, उनके सामने उनको पेश करना पड़ेगा। और उनके बाद में वो अगर उसका इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ है तो जो 167 में हम बोलते हैं कि रिमांड पे दिया है, रिमांड पे रिमांड पे देने का मतलब दोस्तों ये नहीं होता है कि पुलिस वालों को मारने के लिए अधिकार दिया गया है। रिमांड का मतलब होता है कि भाई आपकी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुई है, इसीलिए आपको फर्दर इसको कस्टडी दी गई है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। लेकिन मित्रों फर्स्ट टाइम में अगर रिमांड नहीं लिया है तो 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत करना पड़ेगा व्यक्ति को जिसको गिरफ्तार किया गया है। और दूसरा अधिकार इसमें मित्रों एक और है, एक सौ सड़सठ, वन सिक्सटी सेवन में आरोपी का एक अधिकार और है। वो अधिकार ये है कि अगर जैसे किसी ऑफेंस में 10 साल से कम की सजा है, ऐसे ऑफेंस में अगर 60 दिन के अंदर चार्जशीट नहीं होती है और जो गिरफ्तार व्यक्ति है, जो गिरफ्तार व्यक्ति है वो कस्टडी में है, जुडिशियल कस्टडी में है, वो, वो जेल में है, तो ऐसे व्यक्ति इकसठवें दिन जो होगा वो अपनी बेल के लिए कोर्ट को बोल सकता है कि ये चार्जशीट नहीं हुई है और मुझे इसमें बेल दिया जाए, तो वो अधिकार है उसका बेल लेने का अगर चार्जशीट 60 दिन में नहीं होती है। अगर वो 10 साल से ज़्यादा की सज़ा का ऑफेंस है, 10 साल या उससे ज़्यादा का, तो उसमें 90 दिन में, 90 दिन में अगर चार्जशीट नहीं होती है तो उसमें अधिकार है 91 जो दिन आएगा उस पर अधिकार है कि जो एक्यूज्ड है वो जेल में है, उसको जामीन पे, मतलब कि जमानत पे छूटने का, बेल पे उसको रिहा होने का उसको अधिकार है। ठीक है, उसके बाद आता है छठा पॉइंट आता है examination of arrest person by medical officer. ये सेक्शन 54 में दिया गया है सीआरपीसी में। इसमें यह कहा गया है कि जो arrest person है, जो गिरफ्तार व्यक्ति है, उसकी डिमांड पे अगर वो डिमांड करता है कि भाई मेरा एग्जामिनेशन कराया जाए, मेरी मेडिकल जो, अ, मेडिकल जांच कराई जाए, तो वो मेडिकल जांच करानी पड़ेगी। और मेडिकल जांच कौन करेगा? Medical officer करेगा। वो सेंट्रल गवर्नमेंट का भी होता है और हो सकता है और स्टेट गवर्नमेंट का भी हो सकता है। अगर ये दोनों अवेलेबल नहीं है तो जो मेडिकल, जो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर है वो उसमें उसकी जांच करेगा। अगर उसके बॉडी पे कोई निशान है या कुछ भी उसको मारा पीटा है, वो सब उसमें, वो उसमें नोट डाउन करेगा कि भाई इसके शरीर पे जो भी इंजरी है वो कितने टाइम की है, कैसे है, सो एंड सो जो भी मेडिकल एग्जामिनेशन में होता है वो एक्यूज्ड की डिमांड पे किया जाता है, जो arrest person है ना उसकी डिमांड पे किया जाता है। और इसमें यह भी कहा गया है अगर वो जो arrest person है वो वुमेन है, वुमेन के संबंध में क्या होगा कि वो जो मेडिकल प्रैक्टिशनर है वो वुमेन मेडिकल प्रैक्टिशनर होना चाहिए, तो ही उसकी बॉडी को टच करके उसका एग्जामिनेशन किया जा सकता है, मेडिकल की, जो मेडिकल की जांच की जाती है। उसके बाद आता है, अ, सातवां पॉइंट है कि health and safety of arrest person section 55 A में दिया गया है। 55 ए क्या कहता है कि इसमें अधिकार है, ये भी एक, एक जानना चाहिए कि इसमें अगर आप पुलिस कस्टडी में हो तो आपके स्वास्थ्य की, आपकी स्वास्थ्य की जिम्मेदारी, आपके arrest की जो आपको कस्टडी में रखा गया उसमें आपकी सेफ्टी की जिम्मेदारी जिस पुलिस अधिकारी ने आपको गिरफ्तार किया है वो उस अधिकारी की है। अगर आपके स्वास्थ्य में आप बीमार हो तो डॉक्टर को दिखाने की जिम्मेदारी भी उसकी है, चेकअप कराने की जिम्मेदारी भी उसकी है। अगर आप उसके कस्टडी में हो तो सेफ रखने की आपको जिम्मेदारी उसकी है, सुरक्षा आपको प्रदान करने की। अगर आप कस्टडी में, जैसे आपने सुना होगा काफ़ी केसेस आते हैं, न्यूज़पेपर में भी आते हैं कि भाई ये सो एंड सो व्यक्ति, फलाना फलाना व्यक्ति ये कस्टडी में था और उसकी पुलिस कस्टडी में मौत हो गई, तो उसके लिए जिम्मेदार माना जाता है police officer. ये police officer की जिम्मेदारी है कि वो कैसे arrest person का जो भी है उसको सुरक्षा मुहैया कराए और उसके स्वास्थ्य की भी जांच होनी चाहिए टाइम पे, या उसको स्वास्थ्य कोई प्रॉब्लम हो तो उसकी देखरेख भी रखने की जिम्मेदारी पुलिस वाले की है। उसके बाद आता है point number eight. Point number eight क्या कहता है, arrest to made strictly according to the code. Section 60 में ये दिया गया है कि जो इस, इसमें पूरे ये राइट्स दिए गए हैं, जो पूरा ये चैप्टर फाइव है, चैप्टर फाइव है सीआरपीसी का, उसमें जो भी वो प्रोसीडिंग दी गई है गिरफ्तार करने की कि arrest of person, गिरफ्तार कैसे करेंगे, वो प्रोसीडिंग के हिसाब से ये पूरी प्रोसीडिंग होनी चाहिए। ये कहता है सेक्शन सिक्सटी ए कि उसको ब्रीच करके, उसको तोड़ मरोड़ के कोई भी गिरफ्तारी नहीं हो सकती है। गिरफ्तारी करने के लिए उसको इन अधिकारों का ध्यान रखना पड़ेगा और ये अधिकार पुलिस वालों को आपको देने पड़ेंगे, ये आपका अधिकार है। और पुलिस को आपको मारने का कोई अधिकार नहीं है। रिमांड से मतलब ये नहीं है कि सेक्शन 167 में रिमांड दिया गया है कि रिमांड का मतलब ये होता है कि पुलिस वाले आपको मारेंगे। ये सिर्फ वैज्ञानिक ढंग से पूछताछ करने के लिए, एक टेक्निकल उससे पूछताछ करने के लिए ये दिया जाता है रिमांड, ना कि ये आपको मार के टॉर्चरिंग करके रिमांड नहीं दिया जाता है, उसके लिए रिमांड नहीं दिया जा सकता है। और जब आप मजिस्ट्रेट के सामने पेश होते हो तब मजिस्ट्रेट द्वारा भी पूछा जाता है क्या आपको पुलिस के विरुद्ध कोई, अ, कोई कंप्लेन है या पुलिस, पुलिस ने आपको मारा है। तो मित्रों बिना डरे आप बोल सकते हो कि यहाँ पुलिस ने आपको मारा है या आपको कोई भी अधिकारों का हनन हुआ है, तो आप वो पुलिस को बता सकते हो। ये आपके सभी अधिकार थे। आपको मेरा ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और थम्स अप कीजिएगा, और नेक्स्ट जो भी मैं लेक्चर अपलोड करूँ वो सबसे पहले आपको मिले तो बेल आइकॉन जो है उसको प्रेस करना ना भूलिएगा। थैंक यू दोस्तों।